नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे अपने चलनल स्टोरी वाला रेडियो में करण के बारे में महाभारत और पुराणों में कई कहानिया हैं जहां करण को दानवीर करण कहा गया है इस कहानी में भी आप जानेंगे कि क्यूं स्री किष्ण ने कर्ण को दानवीर्ट कर्ण कहा है एक बार स्री किष्ण भरी सभा में कर्ण की दानवीर्ता की प्रसंसा कर रहे थे अर्जुन भी उस समय सभा में उपस्थित थे वे किष्ण द्वारा कर्ण की दानवीरता की प्रसंसा को सहन नहीं कर पा रहे थे भगवान किष्ण ने अर्जुन की ओर देखा और पल भर में ही अर्जुन के मनोभाव को जान लिया शेकिष्ण ने अर्जुन को कर्ण की दानसीलता का ज्यान कराने का निश्चे किया कुछ ही दिनों बाद नगर में एक ब्रामभर की पत्नी का दिहान्त हो गया ब्रामभर अरजुन के महल में गया और अरजुन से विंति करते हुए कहा धननजय मेरी पत्नी मर गई है उसने मरते हुए अपनी आखरी इच्छा जाहिर करते हुए कहा था कि मेरा दाह संसकार चंदन की लकडियों से ही करना इसलिए क्या आप मुझे चंदन की लकडियां दे सकते हैं रामभर की बात सुनकर अर्जुन ने कहा क्यू नहीं और अर्जुन ने तकाल कोसाध्यच को तुरंत 25 मन चंदन की लकडियां देने की आग्या दी परंत उस दिन ना तो भंडार में और ना ही बाजार में चंदन की लकडियां मौजूद थी कोसाधच ने आतर अरजुन को सारी व्यथा सुनाई और अरजुन के समच चंदन की लकडियां ना होने की असमर्थता व्यक्त की अरजुन ने भी ब्रामभर को अपनी लाचारी बता कर खाली हाथ वापस भेश दिया ब्रामभर अब कर्ण के महल में पहुचा और कर्ण से अपनी पतनी की आखरी इच्छा के अनुरूप चंदन की लकडियों की मांग की कर्ण के समच भी वही इस्थिती थी ना तो महल में और ना बाजार में कहीं चंदन की लकडिया उपस्थित थी परंतु कर्ण ने तुरंत अपने कोसाधिच को महल में लगे चंदन की खंबे निकाल कर ब्रामभर को देने की आग्या दी चन्दन की लकणिया लेकर ब्रामभर चला गया और अपनी पतनी का दा संसकार संपन ने किया शाम को जब श्रीकिष्ण और अर्जुन टहलने के लिए निकले देखा तो वही ब्रामभर समसान पर किर्तन कर रहा था जिग्यासा वस जब अर्जुन ने ब्रामभर से पूछा तो ब्रामभर ने बताया कि कर्ण ने अपने महल के खंभे निकाल कर मेरा संकट दूर किया है भगवान उनका भला करे यह देखकर भगवान शेकिष्ण अर्जुन से बोले अर्जुन चंदन की खंभे तो तुमारे महल में भी थे लेकिन तुम्हें उनकी याद ही नहीं आई यह सुनकर अर्जुन लज्जित हो गए और उन्हें विश्वास हो गया कि क्यूं कर्ण को लोग दानवीर कर्ण कहते हैं दोस्तो दानवीर कर्ण की कहानी जानकर आपको कैसा लगा अगर यह कहानी आपको पसंद आई है तो चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद